दोस्तों, ये तरीका आपके सर पर पल्लू लेने का थोड़ा ऑकवर्ड हो जाता है, आपके सर से खिंचता है जो आपके लिए प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। तो इस तरह से आपको लेना है पल्लू और उससे आपको अपने बॉर्डर को अलग कर देना है, यानी कि उसे अपने पिन पर टक नहीं करना है। अपनी बॉर्डर को अलग करके आपने जितनी भी प्लेट्स बनाई हैं उस पर आपको पिन लगा देनी है। इस तरह से दोस्तों हमने प्लेट ले ली है और उसमें हम अब पिन लगा देंगे। इस तरह से अगर आप पिन लगाते हैं तो सर ढकने में परेशानी नहीं होती है। सर पर अगर आप पल्लू रखते हैं तो वो खिंचता नहीं है और आपको प्रॉब्लमेटिक नहीं लगता है। अपने फर्स्ट पल्लू लेने के तरीके में हमने इस तरह से अपने सर पर पल्लू रखा है और यहाँ पर जो कपड़ा बच जाता है उसे आपको अच्छी तरह से सेट कर देना है। तो इसको अंदर की ओर हम टक करके यहाँ पर हम पिन के इस्तेमाल से पिन लगा देंगे, जिससे ये यहीं पर टिका रहेगा और आपका पल्लू बार-बार खींचेगा नहीं, बार-बार पीछे की तरफ नहीं फिसलेगा। इस तरह से अगर आप सर पे पल्लू लेते हैं तो आपके बॉर्डर भी अच्छी तरह से शो होंगी, आपकी ज्वेलरी भी शो होंगी। दोस्तों, अगर आपको सर पे पल्लू लेना है तो अपने जोड़ी को थोड़ी सी ऊपर बनाएंगे, जिससे आपका पल्लू नीचे की ओर नहीं खिसकेगा। दोस्तों, इस तरह से अगर आप पल्लू लेते हैं तो आप देख सकते हैं ये साड़ी और भी अच्छी तरह से विजिबल हो रही है। अब हम आ जाते हैं अपने दूसरे तरीके में। तो दोस्तों, दूसरे तरीके के लिए हमें अपनी प्लेट्स को बनाना है, छोटे-छोटी प्लेट्स बनानी है और इसके बाद हमें इसे अपने सीधे पल्ले की तरह लेना है। यहाँ पर हम अपनी प्लेट्स को सेट करते हुए सीधे पल्ले की तरह पिन टक करेंगे, लेकिन उसके पहले अपने बॉर्डर को हम यहाँ पर निकाल देंगे। बॉर्डर को हमने निकाल दिया है। अब इसके बाद हम यहाँ पर पिन लगाएंगे। पिन लगाकर सेट कर देने से आपका बॉर्डर थोड़ा सा बाहर रहेगा और सारी प्लेट्स अच्छी तरह से पिनअप हो जाएंगी। इसके बाद हम जिस तरह से सीधा पल्ला लेते हैं, यहाँ पर हम पीछे की ओर इसे टक कर देंगे। इस तरह से हमने पीछे की ओर टक कर दिया है और अपने बॉर्डर को हम यहाँ पर विजिबल होने देंगे, थोड़ी अच्छे से सेट कर देंगे और इसके बाद हम अपना पल्लू लेंगे। दोस्तों, यहाँ पल्लू के पास आपको थोड़ा कपड़ा दिख रहा होगा, इसे भी हमें प्लेट के पास टक कर देना है।
आप चाहें तो यहाँ पर पिन लगा सकते हैं या फिर ऐसे ही टक कर दे, वो टिका रहेगा। और इस तरह से अगर आप अपना पल्लू लेते हैं दोस्तों, यहाँ पर भी आपको एक पिन लगा देनी है जिससे कि ये खराब नहीं दिखेगा। हमने पिन लगा दिया है, कुछ भी करने पर ये आगे की ओर नहीं खिसकेगा। अब इस तरह से हमने अपना पल्लू ले लिया है और ये पल्लू बहुत जल्दी नहीं खिसकता है दोस्तों। कोई भी काम करते हुए आप इसे छोड़ भी सकते हैं, ये पीछे की ओर नहीं खिसकेगा। तीसरी तरह के पल्लू लेने के तरीके में दोस्तों, इसमें भी हमें प्लेट्स बनाने हैं और उसके बाद हमें इसे सीधे पल्ले की तरह ही लेना है। तो इस तरह से हम अपनी सारी प्लेट्स को सेट कर लेंगे और बॉर्डर को ऊपर की ओर करेंगे और इसके बाद हमें सीधे पल्ले की तरह यहाँ पर लेना है और सीधे पल्ले में हम यहाँ पर बिना बॉर्डर को छोड़े हुए पिन को लगा देंगे। बॉर्डर को थोड़ा सा आगे करके यहाँ पर हम सेट कर देंगे। हमने यहाँ पर पिन लगा दी है। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमें दोनों तरफ के बॉर्डर को शो करना है। तो इसके लिए हम यहाँ पर इस तरह से साड़ी को पिनअप करते हुए आगे की तरफ अच्छी तरह से सेट कर लेंगे और यहाँ पर हम पिन लगा देंगे। इस तरह से पिन लगाने पर आपकी बॉर्डर बहुत अच्छे से विजिबल होती है। अगर आपकी बॉर्डर अच्छी है तो वो और भी ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देती है। आप चाहें तो यहाँ पर भी एक पिन लगा सकते हैं जिससे ये बॉर्डर सेट रहेगा। साड़ी की प्लेट्स को अच्छी तरह से बनाते हुए हमें यहाँ पर भी एक पिन लगानी है और अच्छी तरह से अपने पिन्स को, अपनी प्लेट्स को अच्छी तरह से बनाते हुए हमें पिनअप कर देना है जिससे बॉर्डर अच्छी तरह से शो होगा। और इसके बाद हमें अपना पल्लू ले लेना है। यहाँ से आप देख सकते हैं दोस्तों इस साड़ी का लुक कितना अच्छा आ रहा है। आप चाहें तो इधर भी पिन लगा सकते हैं। इसे यहाँ पर टक करते हुए पीछे की तरफ ले जाएंगे दोस्तों और इस तरह से इस साड़ी का लुक आ रहा है। इस तरह से आप कोई भी बॉर्डर वाली साड़ी पहन सकते हैं, ये और भी ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देगी और ये पल्लू खिसकेगा भी नहीं दोस्तों। ये दोनों तरफ से पिनअप है इसलिए ये नहीं खिसकेगा। और इस तरह से आपकी ज्वेलरी भी शो होगी, आपके बॉर्डर्स भी शो होंगे और आपकी साड़ी का लुक और भी खूबसूरत उभर कर आएगा। अब हम यहाँ अपने अगले तरीके की ओर आएंगे। तो दोस्तों उल्टे पल्ले की तरह ही आपको अपनी साड़ी की प्लेट्स को बनाना है और यहाँ दो प्लेट्स आपको छोड़ देनी है और उसके बाद आपको इसे पिन अप करना है। तो यहाँ पर दो प्लेट्स हमने छोड़ दी है और उसके बाद अब हम पिन लगाएंगे दोस्तों। तो यहाँ पर हमने पिन लगा ली है और इसके बाद हम अपना पल्लू लेना शुरू करेंगे, लेकिन उसके पहले अगर ये जो ढीला है उसे अच्छी तरह से टाइट करते हुए यहाँ पर भी आपको पिनअप कर लेना है, जिससे आपकी बॉर्डर शो होगी। तो यहाँ पर हम पिनअप कर लेंगे और इसके बाद हम अपना पल्लू लेंगे, जिससे ये इसकी साड़ी की टाइटनेस बनी रहेगी और बॉर्डर भी अच्छी तरह से शो होगी। और इसके बाद इस तरह से आपको पल्लू ले लेना है। राजपूती लोगों में इस तरह का पल्लू लेना बहुत ज़्यादा आम है दोस्तों। राजपूती लेडीज़ें ज़्यादातर ऐसे ही पल्लू लेती हैं। यहाँ पर भी आपको पिन लगा देना है और इस तरह से आपको अपना पल्लू ले लेना है। ये पल्लू ना खिसकता है, ना ही अपनी जगह से हटता है और इस तरह से लेने पर आपको कंफर्टेबल भी फील होता है। इसका लुक भी आप देख सकते हैं दोस्तों, साड़ी का लुक और भी ज़्यादा इन्हेंस हो रहा है। तो अब हम आ जाते हैं अपने अगले तरीके की ओर। तो इसमें भी आपको इस तरह से प्लेट्स बना लेनी है। जिस तरह से पिछले तरीके में आपने दो प्लेट्स छोड़ी थी, यहाँ पर आपको एक प्लेट ही छोड़ना है। एक पहले वाला प्लेट आपको छोड़ देना है, जो नीचे की तरफ सबसे फर्स्ट वाला प्लेट है, और उसके बाद आपको यहाँ साड़ी पिनअप कर लेनी है। दोस्तों ये तरीका दूसरी तरह है, आप ये ना सोचें कि वही तरीका मैं आपको बता रही हूँ। यहाँ पर पिनअप कर लेने के बाद दोस्तों आपको अपने पल्लू को इस तरह से पकड़ते हुए अब यहाँ पर आपको सेट करना है। अगर आप यहाँ पर सेट कर लेते हैं तो ये एकदम दूसरी तरीके का हो जाता है दोस्तों। यहाँ पर आपको पिन लगा लेनी है। पिन लगाने के बाद यहाँ पर आपको टाइटली अपने सर पर पल्लू लेना है, जो अलग ही लुक देता है दोस्तों। तो पिन लगा लेंगे। पिन हमने लगा लिया है और उसके बाद अपनी साड़ी को नीचे की ओर टाइट कर लेंगे और इसके बाद हमें अब अपने सर पर पल्लू लेना है। टाइटली अगर यहाँ पर आप सर पे पल्लू लेते हैं तो ये बहुत ही खूबसूरत दिखाई देता है। और अगर आपने जूड़ा ऊपर की ओर बनाया है तो ये बिल्कुल भी नहीं खिसकता है। आप कोई भी काम कर रहे हो ये अपनी जगह से नहीं खिसकता है। यहाँ पर मैं आपको दिखा भी देती हूँ दोस्तों। अपना पल्लू लेने के बाद आप अपना सर इधर उधर भी करें, देखिए कुछ भी ये नहीं हिल रहा है। आप यहाँ पर डांस भी कर लेंगे तो भी ये पल्लू नहीं हटने वाला है। तो इस तरह से अपनी साड़ी पे अगर आप पल्लू लेते हैं तो आपकी पल्लू और भी खूबसूरत दिखाई देता है, टिका भी रहता है।